हेलो फ्रेंड्स एक बार फिरसे अपनों को स्वागत है मेरे चैनल पर जिसका नाम है रॉयल आगरा उत्सव और मेरा नाम है उत्सव तो दोस्तों आज का ये वीडियो है मेरा यामा हाँ वाई जड़ आर वन फाइव वर्जन 3 के बारे में तो दोस्तों यामा वर्जन 3 आर वन फाइव लाउंच हो चुकिया जैसा कि आप लोग जानती है तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस गाड़ी से जुड़ी होई कुछ बारी कियों के बारे में क्या है इसका ओवरॉल डिजाइन क्या है कमफोर्ट लिबल वो लोगों को मैं आप बता देता हूं इसकी प्राइस के बारे में ये डूल चैनल एबीएस बाइक है और इसकी आउन डोड प्राइस जो आगरा में है वो है एक लाग चौशाट अजार एक सो ब्यासी रुपे तो दोस्तों यह आप जैसे कि देख सकते हैं इसमें एबीएस का दिया हुआ है आगे और पीछे दोनों डूल चैनल एबीएस के साथ में यामाः YZF R15 V3 काड़ी आप लोग के बिलकुल सामने है दोस्तों तक बात करते हैं इसके कलर्स के बारे में तो चार कलर में ये बाइक अविलबल है यामाः ने लाउंच ही है यानि कि पहला कलर जो का जो है दोस्तों वो है डाक नाइट तो ये चार कलर में ये बाइक है बहुत ही शांदार क्लासी बाइगे देखिए मैं आपको एगनीशन ओन करके इसका दिखाता हूं हाई बड़ी हेलो बड़ी करके इसमें ओन होता है और ये देख सकते हैं जिस तरीके का कंसोल यामा आ फ्यूल का इंडिकेशन दिया हुआ है ग्यारे लीटर का टैंक इस बाइक में डारा है यामाहा वाइजड एफ और 15 में वर्जन 3 की बात कर रहे हैं दोस्तों बिल्कुल सही सुना आप लोग है और इसी के साथ कुछ बात कर लेते हैं इसके स्पैसिफिकेशन की बारे में त ज्योंकि e maximum power अगर आप बात करते हैं इस गाड़ी की तो आपको दस हजार शाषिक प inac . bhp क बाध करते हैं तो 1500 और आपको 14.7 का maximum अगर 14.7 का maximum सिस्टम की तो वह लिक्विट कूल है और इसमें जो है वो छे हैं नहीं आपको इससे पहले वाले वीडियो में जैसा कि आप दोग देखा ही था आप लोग नहीं एफजेट में फाइव यह और इसमें आरवन फाइव वर्जन थ्री में नमबर ऑफ गियर सिक्स हैं दोस्तों क 17-ITY का है रियर ब्रेक्सक्षिम टाइर के अगर बात करते हैं तो वह भी ढिश्ट आगे और पीछे दुना आपको डिसक मिल जाता है डूँट जनल में ईसबतों 2020 द्राइव और फ्रंट वीर कम सॉइज cao मिल जाता है और और टाइल साइज कि आगर बात करते तो- traveled 140पय सवेंटी का आपको ट्यूबस टाइल धाइल ढेगे लुमने हैं और वीछ करते हैं तो को आपको अलग फिल निल जाते हैं फ्रन फ्रॉंट सस्केंशन आपको इसमें टेलिस्जॉपीक फोक मिलता है साथ ही रियर सस्पेंशन जो है वो स्विंग का लिंक सस्पेंशन आपको मिल जाता है इस बाइक के अंदर दोस्तों अगर कुछ और फीचर्स की बात कर लेते हैं जैसे कि आप लोगों को ओडो मीटर स्पीडो मीटर कंसोल के अंदर डिस्टल मिल रहा है स्प्राइब करे लिए फेलों को मिल रहा है तैको मीटर डिस्टल मिल जाता है इस टैंड अलाम नहीं दिया हुआ हैस्टिज दिए हुए इस और सब्सक्रालाप यह इसमें लो फ्यूल इंडिकेटर दिया हुआ है दोस्तों जाने कि अगर आपका फ्यूल अगर टैंक के अंदर लो हो रहा है तो आप उसे देख सकते हैं सामने कंसोल की ऊपर एक लाइट दिया हुआ है जिससे आप लोग इस सीज को देख सकते हैं कि आपके गाड़ी में फ्यूल जो है वह कम हो गया है तो दोस्तों इसी के साथ अगर बात करते हैं हम लोग वहलाइट हैट टाहिक की तो वह LED हैटแลहम्स का यूज किया और नहीं खहे दोस्तों भात करते हैं और आपको इस बाइक के अंदर भी किक नहीं मिलेगी दोस्तों तो ये एक चलन है जो ज़से स्पोर्ट्स बाइक के अंदर के बात करें तो किक नहीं होता है एलेक्र के स्टार्ट सारी भाईक को देखने के बाद मैं सिर्फ एक ही चीज वोलूगा इवाइक जतना लगती है आपनों को दूर से इतना इस पोड़ी लोग देती वाइक उतना ही बैठने के बाद बहुत ही शानदार आपकी उपर जस्ती है या बाइक दोस्तों तो आप दोस्तों देख सकते हैं इस बाइक के बारे में यामा R15 वर्जन 3 दोस्तों देख सकते हैं इस बाई को आपको दिखा देता हूं पूरी साइट से और देखिए पहले वाले मॉडल से भी बहुत अच्छा काम किया है यहाँ आरवन 5 के उपर और जो सीट है वो जैसे के आप देखी रहे हैं सेब्रेट सीट दिया हुआ है राइडर के लिए पहले न के लिए और देखिए टैंक पे किस तरीके का इसमें कलर यूज किया गया है किस तरीके कर डिजाइन दिया है काफी अच्छा लग रहा है कंसोल देखिए आप इसका कितना प्यारा कंसोल एक दिम गेम मोड जैसा कंसोल दिया हुआ इस गाड़ी के अंदर तो यह है यामा आरवन 5 वर्जन 3 तो दोस्तों कैसा लगा आप लोगों को यह वीडियो कमेंट बॉक्स में अपनी राहे ज़रूर बता दीजिए और आपको कैसा आप अगला वीडियो मेरा किस टॉपिक में जाते हैं कौन सी बाइक को देखना चाहते हैं किस बाइक के बारे मे एक नई वीडियो के साथ आओंगा जय हिन जय भारत कि जिए करे देखना थान जय हुआ है Barcel बत्मसी मेरा किस बाइक के बाहे हैं किस बाइक टुछ भी वीडियोका शॉआ कुछ ब embod止 הזה हैं starters